नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ पंद्रह, नौकर। जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है कि हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी का चित्र बना हुआ है तो इस पाठ में महात्मा गांधी जी के बारे में ही बताया गया है। पाठ का नाम नौकर इसलिए रखा गया है क्योंकि घर में हमारे जो काम काज करने वाले, हमारी मदद करने वाले बाहरी लोगों को हम रखते हैं तो उन्हें हम नौकर कहते हैं, जो हमारे सब, सभी कामों में मदद करते हैं। तो इस पाठ में आश्रम के बारे में बात की गई है। तो यह आश्रम साबरमती आश्रम के बारे में यहाँ पे बात की गई है। तो साबरमती आश्रम क्या था, कहाँ था, कहाँ है अभी, इसके बारे में हम थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। साबरमती आश्रम भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के द्वारा स्थापित किया गया आश्रम है, जिसका पुराना नाम सत्याग्रह आश्रम भी था। अब ये कहाँ स्थित है? ये भारत के गुजरात के अहमदाबाद के पास साबरमती के किनारे स्थित है। चूँकि ये साबरमती नदी के किनारे स्थित है, इसका नाम इसलिए ही साबरमती आश्रम पड़ा था। तो इसकी स्थापना सन 1917 में अहमदाबाद में हुई थी। इसी आश्रम में गांधी जी रहा करते थे और वहाँ पे कई काम भी किया करते थे वहाँ के लोगों के साथ साथ। तो आइए हम पढ़ना शुरू करें कि इस पाठ में उस आश्रम से संबंधित किन कार्यों को गांधी जी किया करते थे और इस पाठ का नाम नौकर क्यों रखा गया है। आश्रम में गांधी कई ऐसे काम भी करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। जिस जमाने में वे बैरिस्टरी से हजारों रुपए कमाते थे, उस समय भी वे प्रतिदिन सुबह अपने हाथ में चक्की पर आटा पीसा करते थे। चक्की चलाने में कस्तूरबा और उनके लड़के भी हाथ बटाते थे। इस प्रकार घर में रोटी बनाने के लिए महीन या मोटा आटा वे खुद ही पीस लेते थे। साबरमती आश्रम में भी गांधी ने पिसाई का काम जारी रखा। वह चक्की को ठीक करने में कभी-कभी घंटों मेहनत करते थे। तो यहाँ बताया गया है कि आश्रम में गांधी जी कई काम किया करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। जिस जमाने में वे बैरिस्ट्री से हजारों रुपए कमाते थे, बैरिस्ट्री वकालत से, तो जो वकालत को यहाँ बैरिस्ट्री कहा गया है, तो जिससे हजारों रुपए कमाते थे उस समय भी वे हाथ से चक्की से, हाथ की चक्की से आटा पीसा करते थे। कि मुझे ऐसा लग रहा है कि काफ़ी लोगों ने हाथ से चलने वाली चक्की को देखा भी होगा, अभी भी कई घरों में पाया जाता है।
तो उन्हें ये मेहनत करने में अच्छा लगता था। यहाँ पे आपने देखा कि बैरिस्ट्री से जब हज़ारों रुपए कमाते थे, अर्थात उनके पास पैसे थे, वे नौकर चाकर रख सकते थे अपने घर में, लेकिन वे खुद अपने हाथों से मेहनत, अपने शारीरिक मेहनत करने में ज़्यादा बल देते थे। और चक्की से आटा पीसने, गेहूँ पीसने में कौन उनकी मदद करता था चक्की चलाने में? उनकी पत्नी कस्तू, कस्तूरबा और उनके लड़के भी उनका हाथ बटाते थे। इस प्रकार घर में रोटी बनाने के लिए महीन या मोटा आटा वे खुद ही पीस लेते थे। साबरमती आश्रम में भी वे इस काम को उन्होंने जारी रखा, वे इस काम को करते थे। वह चक्की को ठीक करने में कभी कभी घंटों मेहनत करते थे। एक बार एक कार्यकर्ता ने कहा कि आश्रम में आटा कम पड़ गया है। आटा पिसवाने में हाथ बटाने के लिए गांधी फ़ौरन उठकर खड़े हो गए। गेहूँ पीसने से पहले उसे बीनकर साफ करने पर वह ज़ोर देते थे। अर्थात अगर गेहूँ पीसना है तो उन्हें अच्छे से पहले बीन कर चुनकर साफ करना होगा, उसमें जो कचरे होंगे उन्हें निकालना होगा। कौपिन धारी इस महान व्यक्ति को अनाज बीनते देखकर उनसे मिलने वाले लोग हैरत में पड़ जाते। क्योंकि महात्मा गांधी महान व्यक्ति थे तो वे ऐसे उनको काम देखकर, करते देखकर लोग हैरान हो जाते थे कि अरे ये इन कामों को भी करते हैं, ये घरेलू कामों को भी करते हैं, इतनी मेहनत का भी काम करते हैं ये। बाहरी लोगों के सामने शारीरिक मेहनत का काम करने में गांधी जी को शर्म नहीं आती थी। कई बार ऐसा होता है कि हम जब घर का काम काज करते रहते हैं और बाहरी लोग आ जाते हैं तो हमें शर्म महसूस होती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि उन्हें शारीरिक मेहनत करने में कभी भी शर्म नहीं लगती थी। एक बार उनके पास कॉलेज के कोई छात्र मिलने आए। उनको अंग्रेजी भाषा के अपने ज्ञान पर बड़ा गर्व था। जो छात्र उनसे मिलने आए थे, कॉलेज के छात्र, उन्हें ये गर्व था, थोड़ा घमंड था कि हम अंग्रेजी जानते हैं। बातचीत, गांधी से बातचीत में वे बोले, बापू, यदि मैं आपकी कोई सेवा कर सकूँ तो कृपया मुझे अवश्य बताएँ। उन्हें आशा थी कि बापू उन्हें कुछ लिखने पढ़ने का काम देंगे। जो कॉलेज के छात्र आए थे, वो चूँकि उन्हें इस बात का घमंड था कि हम तो अंग्रेजी जानते हैं, तो वे बापू से कुछ काम मांगने लगे। उन्होंने सोचा कि अगर हम हमें पढ़ा लिखा सोचकर इंग्लिश के बारे में, अंग्रेजी के बारे में जानकार समझकर बापू हमें क्या देंगे, कुछ लिखाई पढ़ाई का काम देंगे। बापू भी बापू भी चूँकि उन्होंने क्या किया कि उनके मन की बात को ताड़ ली, उनकी मन की बात को वे समझ गए। अगर आप तो बापू ने कहा कि अगर आपके पास समय हो तो इस थाली के गेहूँ बीन डालिए। आगंतुक बड़ी मुश्किल में पड़ गए, लेकिन अब तो कोई चारा नहीं था। एक घंटे तक गेहूँ बीनने के बाद वह थक गए और गांधी से विदा ले विदा मांग कर चले गए। देखिए, जैसे यहाँ बताया गया कि वे सोच रहे थे कि हमें तो लिखाई पढ़ाई का काम मिलेगा, लेकिन उन्हें क्या काम दिया? बापू ने गेहूँ चुनने का काम दिया। आगंतुक मतलब जो आया हुआ है, मेहमान। अब तो मुश्किल में पड़ गए चूँकि उन्होंने काम मांगा था तो उन्होंने गेहूँ एक घंटा तक चुना बिना और उसके बाद थक गए और बापू से आज्ञा मांगकर वहाँ से विदा लेकर चले गए। कुछ वर्षों तक गांधी ने आश्रम के भंडार का काम संभालने में मदद दी। सवेरे की प्रार्थना के बाद वे रसोई घर में जाकर सब्ज़ियाँ छीलते थे। क्या काम करते थे? वे शारीरिक मेहनत तो करते थे। कई वर्षों तक, कुछ वर्षों तक उन्होंने आश्रम का जो भंडार होता है, जहाँ पे सारा सामान रखा होता है, खाने पीने की सामग्री और वहाँ के जो आश्रम में बिस्तर, वहाँ और जितने औज़ार लगते थे, फावड़ा, कुदाली, ये इन सभी चीज़ों का भी काम पड़ता था। तो ये सब सब का एक भंडार बना हुआ था, स्टोर रूम जिसे कह सकते हैं। तो उसमें उसकी, उन्होंने उसको भी संभालने में मदद की थी। सवेरे की प्रार्थना के बाद वे रसोई घर में जाकर सब्ज़ियाँ छीलते थे। रसोई घर या भंडारे में अगर वे कहीं गंदगी या मकड़ी का जाला देखते थे तो अपने साथियों को आड़े हाथ लेते थे। आड़े हाथों लेना मतलब उन्हें वे थोड़ा डांटते डपटते थे, ठीक है। उन्हें सब्ज़ी, फल और अनाज के पौष्टिक गुणों का ज्ञान था। एक बार एक आश्रमवासी ने बिना धोए आलू काट दिए। गांधी ने उसे समझाया कि आलू और नींबू को बिना धोए नहीं काटना चाहिए। एक बार एक आश्रमवासी को कुछ ऐसे केले दिए गए जिनके छिलके पर काले चकत्ते पड़ गए थे। उसने बहुत बुरा माना। तब गांधी ने उसे समझाया कि ये जल्दी पच जाते हैं और तुम्हें खास तौर पर इसलिए दिए गए हैं कि तुम्हारा हाजमा कमज़ोर है। हाजमा का अर्थ है पाचन। उन्हें क्या समझाते हैं कि तुम ये बुरा मत मानो, तुम इसे खराब मत सोचो, ये खराब केला नहीं है। ये जो काले चकत्ते पड़ गए हैं, ये अच्छी तरह से पके हुए केले हैं, ये जल्दी पच जाएँगे। गांधी जी आश्रमवासियों को अक्सर स्वयं ही भोजन परोसते थे। इस कारण वे बेचारे बेस्वाद उबली हुई चीज़ों के विरुद्ध कुछ भी नहीं पाते थे। तो दक्षिण अफ्रीका की एक जेल में वे सैकड़ों कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का कार्य भी कर चुके थे। इस आ, क्या करते थे वे? आश्रम में स्वयं इसलिए भोजन परोसते थे कि ज़्यादा चटपटी चटपटे भोजन गांधी जी को पसंद नहीं था और वे ज़्यादा चटपटे भोजन को ऐसा मानते थे कि उनमें पौष्टिक तत्वों की कमी होती है, वो शरीर को नुकसान पहचान पहुँचा सकते हैं। तो वे क्या करते थे कि उबले हुए खाने अर्थात कम तेल मसाले वाले खाने खाना जो है उससे बनाने को ही कहते हैं और वही आश्रम में बनता था, सादा भोजन बनता था। चूँकि वे खुद परोसते थे इसलिए उन्हें जो वहाँ पे लोग रहते उन्हें कुछ कहते भी नहीं बनता। दक्षिण अफ्रीका की एक जेल में उन्होंने क्या किया था, सैकड़ों कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का कार्य भी वे कर चुके थे, अर्थात वे इतनी मेहनत का कार्य भी कर चुके थे। तो आज यहीं तक, अगला भाग हम अगले दिन पढ़ेंगे।